Hello, welcome to tech sharmit. आज के सेशन में हम देखेंगे C H K O B J command का एक और सिनेरियो, जिसमें हमने प्रोग्राम क्रिएट किया है, जिसके लिए हमने यहाँ पे, तो मैं इसको एडिट मोड पे ओपन कर रहा हूँ। यहाँ हम पहले प्रोग्राम को स्टार्ट कर रहे हैं पी जी एम कमांड से। उसके बाद में हम यहाँ पे C H K O B J command का यूज़ करेंगे वेरीफाई करने के लिए किसी डेटा एरिया को, कि अगर आपके पास कोई डेटा एरिया आप अपने प्रोग्राम में यूज़ कर रहे हो तो वो ऑलरेडी एग्जिस्ट करता है या नहीं करता। अगर नहीं करता तो उस केस में वो फिर एरर जनरेट करेगा, तो उस एरर को हमें ट्रैप करना पड़ेगा, और अगर वो एग्जिस्ट करता है तो फिर जो नॉर्मल प्रोग्राम का फ्लो है उस अकॉर्डिंग वो वर्क करेगा। ठीक है, तो कैसे यूज़ करेंगे, C H K O B J लिख के आपको एफ फोर प्रेस करना है। यहाँ पे आप अपने उस ऑब्जेक्ट का नेम डालोगे, जैसे मैंने अभी के लिए यहाँ पे डाला Q S A V C F G. ठीक है, ये एक ऑब्जेक्ट का नेम है जो आ, हमारे क्यूसिस लाइब्रेरी पे है, और इसका टाइप जो है वो है star D T A A A R A. ठीक है, तो डेटा एरिया के लिए हमारे को ये टाइप देना पड़ता है, star D T A A R A. ठीक है, उसके बाद में आपको सिंपली एंटर हिट करना है, और अब ये जैसी लाइन एग्जीक्यूट होगी तो हमारा जो वेरिएबल है, मीन्स हमारा जैसे ये लाइन एग्जीक्यूट होगी तो अगर हमारा वेरिएबल सॉरी ऑब्जेक्ट अगर एग्जिस्ट करता है तो ये प्रॉपर जो नॉर्मल फ्लो है उसमें चलेगा, और अगर एग्जिस्ट नहीं करता तो वो एरर जनरेट करेगा। उस एरर को हम यहाँ पे हैंडल कर रहे हैं, तो मॉन मैसेज लिख के आपको एफ फोर प्रेस करना है। यहाँ पे आप वो मैसेज आईडी डालोगे C P F nine eight zero one और एग्जीक्यूट में डालोगे डू. ठीक है, तो डू और एंड डू के बीच में जो भी चीज़ आप लिखोगे वो कंसिडर होगी एरर कंडीशन के केस में जो एग्जीक्यूट होगा। ठीक है, तो यहाँ पे हम प्रिंट कर रहे हैं सेंड प्रोग्राम मैसेज कमांड से एक message, data area not found in the library, अगर एरर जनरेट हुआ उस केस में। अदरवाइज ये नॉर्मल प्रोग्राम फ्लो चलेगा जहाँ पे data area found in library message print होगा और फिर एंड पीजीएम होगा। इतना करने के बाद हम इसको कंपाइल करेंगे और इसका आउटपुट चेक करेंगे। तो हमारे को पहला आउटपुट जो मिल रहा है वो है data area found in the library. अब अगर इस चीज़ को हम कंफर्म करें वर्क ओबीजे कमांड से, तो एफ फोर, इसका पहले डेटा एरिया का नेम हम कॉपी करेंगे वहाँ से। डेटा एरिया का नेम है Q S A V C F G, work O B J F four, यहाँ पे ऑब्जेक्ट का नेम, यहाँ पे लाइब्रेरी डाल दिया क्यू सिस और एंटर। तो यहाँ पे आपको दिख रहा है ये D T A A R A type का है, मतलब डेटा एरिया टाइप का है। ठीक है, तो ये एक वे है जिसके थ्रू हम इसको यूज़ कर सकते हैं। अब अगर इसकी जगह मैंने कोई ऐसी इनवैलिड वैल्यू डाल दी, जैसे मैंने इसको डबल क्यू कर दिया जो एग्जिस्ट नहीं करता, तो उस केस में ये एरर जनरेट करना चाहिए। तो यहाँ पे ये एरर जनरेट कर रहा है data area not found in the program in the library. ठीक है, वो इसलिए क्योंकि ये अब एग्जिस्ट नहीं करता, तो C H K O B J ने उसको एरर में रिटर्न किया, और एरर में जो रिटर्न हुआ उसको फिर हमने मॉन मैसेज से ट्रैप करके उसको हैंडल कर लिया। तो ये एक C H K O B J का एक और सिनेरियो हमने देखा जहाँ पे हम डेटा एरिया को भी वेरीफाई कर सकते हैं। ठीक है, तो इस सेशन के लिए इतना ही था। नेक्स्ट सेशन में हम बाकी टॉपिक डिस्कस करेंगे। So thank you for watching tech sharmit.